नवादा में एक ही परिवार के बीच आपसी विवाद को लेकर गोलीबारी की घटना हुई है। इस घटनाक्रम में दो लोगों को गोली लगी है, जिसे इलाज के लिए नवादा सदर अस्पताल लाया गया। यह घटना जिले के कादिरगंज थाना क्षेत्र के कादिरगंज बाजार स्थित दुर्गा मंडप के समीप हुई है। सिर्फ दरवाजा बंद करने की बात पर यह घटना हिंसक रूप ले ली। घायल योगेंद्र चौधरी ने बताया कि उसका उसके परिवार से किसी बात को लेकर पहले से ही विवाद चला रहा था। अक्सर घर के दरवाजे के खुले रहने को लेकर विवाद होता था। घायल योगेंद्र का कहना है कि वह अक्सर अपने भाभी और भतीजे को दरवाजा बंद रखने को कहता था, मगर परिवार वाले उसे अक्सर दरवाजे को खुला रखते थे। इसी बात को लेकर अक्सर विवाद होता रहता था। आज सुबह भी दोनों परिवार के बीच में विवाद हुआ, जिसे पंचायत के माध्यम से आज सुलझा भी लिया गया, मगर फिर से वही घटना दोपहर में दोहराई गई, जिसके बाद घायल योगेंद्र ने आक्रोशित होकर अपनी भाभी और भतीजे नीतीश को डांटा और घर से निकलने के लिए कह दिया। इतना कहने के बाद उसके भतीजे नीतीश ने गोली मार दी, जिसे योगेंद्र को गोली लग गई और वहीं पास में खेल रहे एक बच्चे विकास कुमार को भी गोली लग गई, जिससे वह घायल हो गया। घायलों का इलाज नवादा सदर अस्पताल में किया जा रहा है। फिलहाल पुलिस मौके पर पहुंच घायल से फर्द बयान लेकर आगे की तफ्तीश में जुट गई।